तो गाइस आज के इस वीडियो में सामान्य ज्ञान के टॉप 50 क्वेश्चन करेंगे जो आपके किसी भी एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से आप आपको एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस देखिए, पहला क्वेश्चन है आज के सेशन में, सूर्य से पृथ्वी की जो दूरी है वो कितनी है? तो सूर्य से पृथ्वी की दूरी है ऑप्शन डी एक सौ उनचास मिलियन किलोमीटर। अगला है, कौन सा ग्रह सूर्य की एक बार परिक्रमा करने में अट्ठासी दिन लेता है? तो ऑप्शन बी बुध ग्रह। कौन लेता है? बुध ग्रह लेता है। नेक्स्ट है, भारत का प्रामाणिक देशांतर जो है वो कितना है? तो भारत का प्रामाणिक देशांतर है ऑप्शन ए साढ़े बयासी डिग्री। ज्वालामुखी निर्मित स्थलाकृति जो है वो कौन सी है? तो ज्वालामुखी निर्मित स्थलाकृति ऑप्शन सी कालडेरा। कौन सी नदी समुद्र में मिलने से पहले एक विस्तृत मरुस्थल से होकर गुजरती है? तो ये है ऑप्शन डी कोलोरेडो। अगला क्वेश्चन है, कौन सी चट्टान जो है वो स्लेट में परिवर्तित होती है? तो देखिए सैल जो होती है, सैल नामक चट्टान, वो स्लेट में परिवर्तनशील होती है। निम्नलिखित में से किन नेताओं का मत था कि लॉर्ड डफरिन ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक सेफ्टी बल्ब के रूप में देखा? तो ऑप्शन बी लाला लाजपत राय एवं सीपी दत्त। अंतर्राष्ट्रीय सौर ऊर्जा सहयोग मंच का मुख्यालय कहाँ पर अवस्थित है? तो ऑप्शन सी गुड़गांव। बिहार में गंगा की दक्षिणी सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? तो ये हैं ऑप्शन बी सोन, पुनपुन और किऊल। झारखंड में बॉक्साइट किन जिलों में मिलता है? तो ऑप्शन ए रांची, पलामू। बंद अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसमें ऑप्शन डी ना तो निर्यात होता है ना ही आयात होता है। सरकारिया आयोग किसके अध्ययन के लिए गठित किया गया था? ऑप्शन बी केंद्र राज्य संबंध के लिए। कांग्रेस संगठन की आरंभिक मांगे थीं तो क्या थीं? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। पहला है अधिक जनसंख्या में जनता के प्रतिनिधियों को शामिल करना, बी है शस्त्र अधिनियम की समाप्ति, सी है आईसीएस परीक्षा का इंग्लैंड एवं भारत में एक साथ आयोजन। फील्ड मार्शल की पदवी पाने वाले प्रथम भारतीय कौन हैं? तो ऑप्शन सी मानेकशा।
आर डी बनर्जी द्वारा मोहनजोदड़ो की खोज कब हुई थी? तो option D, sorry option D हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वर्ष 1922 में, 1922। सुमेलित करना है आपको, एक में योजना है, दूसरे में वर्ष है और कूट के माध्यम से मिलान करना है, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। पहला है आपका मनरेगा, मनरेगा का हो जाएगा 2005। फिर है प्रधानमंत्री जनधन योजना, ये हो जाएगा 2014। फिर है अटल पेंशन योजना, ये हो जाएगा 2015। फिर है ग्राम उदय से भारत उदय, ये हो जाएगा 2016। जिला न्यायाधीशों की को कौन नियुक्त करता है? तो ऑप्शन बी, संबंधित राज्य का राज्यपाल। आज़ाद हिंद फौज का गठन कब हुआ? तो आज़ाद हिंद फौज का गठन हुआ था ऑप्शन बी, वर्ष 1942, 1942। माउंट एवरेस्ट पर पहली बार विजय कब हुई? तो ऑप्शन ए, मई उन्नीस सौ तिरपन। मार्टिन लूथर किंग कहाँ के निवासी थे? तो यूएसए। दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी के अंग्रेज अनुयायी कौन थे? Option A, Andrews. Jallianwala Bagh हत्याकांड के समय वायसराय कौन था? तो ऑप्शन बी, जेम्स फोर्ड। अकबरनामा की रचना किसने की थी? तो अकबरनामा की रचना की थी अबुल फजल। भारतीय राजनीति में महात्मा गांधी का अवतरण किस आंदोलन से हुआ? तो ये हुआ था ऑप्शन सी, चंपारण आंदोलन। अगला है पोखरण, जहां आणविक परीक्षण किए गए, किस राज्य में अवस्थित है? तो ऑप्शन बी, राजस्थान। किस पुस्तक से वंदे मातरम उद्धृत है? तो आनंद मठ। वाल्मीकि ने रामायण की रचना किस भाषा में की थी? तो ऑप्शन बी, संस्कृत भाषा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना किस भाषा में की? ऑप्शन सी, अवधी भाषा में की थी, अवधी। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? Option B, Lal Bahadur Shastri. NITI Aayog के संबंध में क्या सही है? तो ऑप्शन ए, केवल एक, इसकी स्थापना योजना आयोग के स्थान पर की गई। खतरे के संकेत के लिए लाल बत्ती का व्यवहार होता है क्योंकि? ऑप्शन ए, इसका न्यूनतम बिखराव होता है।
कबूतर किसका प्रतीक है? तो ऑप्शन सी, कबूतर जो होता है ये शांति का प्रतीक होता है। बंग भंग आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए हो जाएगा चारों कथन सही है। पहला कथन है 16 अक्टूबर 1905 को जिस दिन विभाजन हुआ लागू हुआ था वह दिन शोक दिवस के रूप में मनाया गया। दूसरा है आंदोलन के दौरान बंगाल नेशनल कॉलेज तथा बंगाल टेक्निकल इंस्टीट्यूट की स्थापना की गई और इसे कड़े कड़े विरोध के कारण वर्ष 1911 में सरकार को बंग भंग का आदेश वापस लेना पड़ा। और चौथा है यह निर्णय जॉर्ज पंचम के दिल्ली दरबार 1911 में लिया गया था जो वर्ष 1912 में लागू हो गया। निम्नलिखित में किस अधिवेशन में नरमपंथी और गरमपंथी दोनों बहिष्कार के अस्त्रों को पूरे भारत में लागू किया जाए या सिर्फ बंगाल में उलझ पड़े? तो ऑप्शन बी वर्ष 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में। पश्चिमी घाट के संरक्षण से संबंधित है तो ऑप्शन सी ए और B, Madhav Gadgil panel, Kasturi Rangan panel. किसी तत्व की भार संख्या 18 है, यदि इसमें 7 इलेक्ट्रॉन हो तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होगी? तो ऑप्शन सी 7 और 11। सूर्य सेल परिवर्तित करती है तो प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। अगला है पार्सेक जो होती है वो किसकी यूनिट होती है, किसकी इकाई होती है? ऑप्शन डी डिस्टेंस, दूरी की इकाई होती है। जो पद्धति करेंसी प्रणाली पर आधारित हो जिससे जिसमें मुद्रा की प्रत्येक इकाई के पीछे शत प्रतिशत कोष रखा जाता है और कागजी मुद्रा स्वर्ण या चांदी में परिवर्तनशील होती है। ऑप्शन ए उसे न्यूनतम कोष प्रणाली कहते हैं। किसी तत्व की परमाणु संख्या 13 है, उस तत्व की संयोजकता कितनी होगी? तो ऑप्शन सी 3। निम्नलिखित में से नाइट्रोजन के किस यौगिक का प्रयोग सूखी सेल बनाने में किया जाता है? Option A ammonium chloride N H four C L. Bharat सरकार द्वारा हाथियों के संरक्षण से संबंधित प्रोजेक्ट हाथी कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई? तो वर्ष उन्नीस सौ बानवे।
कार्बन की संयोजकता अपने कार्बनिक यौगिकों में कितनी होती है? तो ऑप्शन बी दो होती है। ऑक्सीकरण ऑक्सीडेशन एक प्रक्रिया है जिसमें परमाणु या आयन ऑप्शन बी इलेक्ट्रॉन देता है। कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो option A N A O H. अगला है, चूहों को मारने की जो दवा है वो कौन सी है? तो जिंक फॉस्फेट। प्लाज्मा झिल्ली का मुख्य कार्य क्या है? तो जीव कोश की रासायनिक रचना ठीक रखना। उबलते हुए तरल पदार्थ की सतह पर उसकी बाष्प का दबाव कितना होता है? ऑप्शन बी 760 एम एम पारे से कम। काला छिद्र किसके सिकुड़ने से बनता है? तो भारी न्यूट्रॉन तारा। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, किसकी परत वायुमंडल में होने से ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है? Option A carbon dioxide CO2। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।